कैसो निल, चीहा रेक्स की कैसो निल, मैदे जिगर से रोख हटाए, आतों को मस्बूत बनाए, कैस अफारा दूर भगाए, रेक्स की कैसो निल, टेबलेट्स और सीरा हट कैसीरां कुछ लोग कह रहा हैं कि हटस faculty क खंग की गई, वह जाइज है बाजिव है और इसको बहुत बहुत हम खत्म कर रहने चाहि connecting को स्जाइश है। इसको लेकर भी कई तरह के लाए है वर्मा की मुफ्टियां के अलब लग लग दाया है लेकि आज हम इस प्रोगाम में बात करेंगे जो हज सबसिदी दो हजार अटारा हज पर लोग जा रहे हैं हजी इस भार हज पर जा रहे हैं जिन में से एक लाग fått सिर्प हजीं है जो सेटर हज कम blas Komite के जरिए इन्शाल सालब हज पर रदा करेंगे तो एक सबसेड़ी का असर पर्ड़ेगा यह najbardziej नियुंद दो हजार सोलह के बाद तो हजार आज लगाता कैनसरकार के सबसिडी को थोड़ा थोड़ा करके खत्म किया जाना था 2006 से पहले बारा हजार हज का किराया हुआ करता था जो बढ़ते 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 अब 45,000 तक पहुंच गया है किछले साल जो हज पर कहले थे 2017 में उन से किराय के नाम पर पैसर जिया गया था कियंत सरकार के जड़ी कि वह 45,000 उपे था जिसमें तक पच्छिस हजार उपे केंदर सरकार ने सबसिड़ी थी लेकिन इसके साथ ही एक चीज़ और आपको बताना चाहूँगा कि यह पूरा मामला 2006 में कोर्ट में वेया था और कोर्ट में जाने के बाद जो एक सुपने कोर्ट की बेंट थी उसने इसके यह फैसले दिया था कि रफता रफता इस सबसेड़ी को खथम के जा है efect 64 यह ज़ए बुकु जो बीडीपी सरकार के बोहारा आब अचानक इस सबसीड़ी तो इसको लेकर यही सवाल प्रड़ा हुआ है जब कोई फरकार जब सुप्रीर कोड ने फैसल दिया था कि 2022 अब तरफ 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 को फतम करना है तो अचानक यह सबस्डी खात्म की की तो यह भी द्रमात लगा है कि 2019 की अलेक्शन को देखते हुए यह फैस करने की हुए यह है कि 200 करोल्ड की सबस्डी अब जो कम उते हम इखते होती वेजेक्शन को देना इसन इसको घद्अ ख़तम के गयाए है तो इसके साथ ही सवाल यह भी ऐखिया जा रहा है कि क्या अब गैस सरकार उन बज्ड़ेट इसको भी खतम करेंगी जो धार में किसकलों पर जाने की लिए चाहे वो मांसरों की बात करें या और सारे जो यात्री जाते हैं उसके लावा कुम का जो मेरा लगता है उसकी अगार बात करते हैं तो ग्यारा सो पचास करोड़ लुपे दो हजार चौदा मैं के अंतर सरकार के किसी कुम मौले की में दे गए थे उसके अलावा MP गवर्मेंट ने सो करोड़ लुपे जो महां पर कुम का मेरा लगा था वो दिया था और उसकी अलावा 3400 करोड़ लुपे खर्च किया हुआ था उस कुम के मेरे में अरजिमेंट में क्यांगर सारीस वच्छा व्यवस्ताम इंतिजाम करना होता है, रेंट लगता है, वह सारे इंतिजामात होते हैं, तो उसके लिए मत परदेश सरकार ने 3400 करोर रुपे खर्च किया था, उसके लावा, यह तो केंद सरकार की सबसेटी की बात है और अगर बात की जाए और जीज़ों की तो उत्टा परदेश में, एक सबसेटी भी जाती है, 30 जात्रा के निय हैं, एक लाग पचास हजार रुपे एक यात्री को वो सबस्टी को तब परदेश सरकार के दरवार दी जाती है अमत परदेश में इसी तरह की चीज़ें हैं और ना सिर्ट डवर्मेंट वाले हैं करें सरकार के सथी भी साजी तरह दी जा रही हैं तिम्ध यात्रा के नाम पर गुंग के मेलों के नाम पर तो क्या इनको भी सरकार अब खतम करेंगी क्योंकि ये इस तरह से मथभब के नाम को पूई लेते हुए कि इस सबस्टी को खतम कर जाना चाहिए तो क्या अभी ही सवाब करा हो रहा है कि जो और सारी आत्रा हैं हमकर भी सरकार बिलकुल इस लड़कियां मुस्लिम बच्चियां जोने उनकी एज्विक्रिशन पर लगा जाएगा तो ये पूर इतरा से ये बहलावा है बहकावा है क्योंकि इस से पहले भी बिलानिक कमिशन के जरीए मुस्लिम लड़कियों के लिए तारीम के लिए एक अलग से बजट खास किया गया है हलाएगि मुसल्मान काफी हरसे से ये बांग करते चले आ रहे हैं कि इस सबसेडिय को हमें नहीं चाहिए ये एक बहकावा है एक खिलोना है जो मुसल्मानों को दिया रहा है उस से नसीं सर्फ बिजट की सरकार औरके इस से पहली की सरकार है कॉंग्रेस की बात करें, कॉंग्रेस की इस तरह से जो है, जो मेर इंडिया है, उसका खसारा हमेशा पूरा करती रही है, इस सबसेटिक के नाथ पर, तो अगर ओपन टेंटर कह जाता है, तो किराया बहुत कम पहुंच जाएगा, 35,000 से जी कम, जह से इंटरनेशनल आइज के प्राइवेट पूर आपरेटर से हमाज आप टिकेट खरिदे हैं, बल मैं अगर एक टिकेट खरिदा जाएगा, एक लाग से ज्यादा हाजी, एक लाग 25,000 हाजी अगर दिये जाएंगे, किसी भी ऐल्माइज को, तो वो 25,000 से 30,000 हाजी में पूरी तरह से सयान बजाएंगी काजी, हाजियों को ले जाने के लिए, तो यह पूरी तरह से एक भेकावाता सरकारों के त्वारा, इसके लागा अगर आख मात पर दे हैं कॉंग्रेस की कोंग्रेस की नहीं किसी बी तरह से दूद की लूई भी हैं और तई स्थम्हें की सबसिडिय दी जा रही हैं यह पूरा एक घालमेल है और जिस तरह से बयानात आते हैं मुखतर अब वासन कोई के ज़री है और उसलिए दिस तरह से यह कहा गया है कि इस बार सबसे ज्यादा हजी आती हज पर जाएंगे कि अर्थ इस तरह से नहीं काईडाइस बनी है तो उसके एक लाग अच्छी सजार हाजी पराइवेट हज कमेटी के जरी जाएंगे और वाकी पचास हजार हाजी जो है वो पराइवेट टूर अपरेटर लग से जरी है फरीज हज 2018 वो आदा करेंगे तो यह पूरी तरह से मुस हजके नाम पर मुसल्मान को इस सब्सेडी क्यों दी जा रही है ना सिर्फ गहर मुसलिपक्त को मुसल्मान भी हमेशा से यह कहते रहे हैं जो पड़ेजी भी है जो हजके मैटी से लोग जो पहले के चैर्मैन से उनका हमेशा यही कहना रहा है कि ओपर टेंटर किया जाए और और जो एरेट्डे का खासारा पूरा करने की कोशिश की जा रही है वो ना किया जाए ओपर टेंटर अगर किया जाएगा तो कोई सब्सेडी देने की जबूद नहीं है और हादियों कोई किसी तरह का बोज नहीं पड़ेगा तो अगी देखने वाली बात ही होगी क्या एक कर बो ले ली बाया है केंज सरकार की जरी है लेकिन क्या अब करने सरकार हादियों पर ज्यादा किराय का पूजणा पड़े इस तरह से पिछले साल के आप लिगरेगा ज़िए चार्ण के जाता है उससी तरह से इस कर सालों के चलता रहा है तो हाज कर नहीं है हज का बेटी के दिए फरीज हज को अजा करना ना nhấtु मूल के ही जाएगा आप हमारे च येनल को सब्सक्राइब करने के लिए योट्यूब चैनल पर जाकर सब्सक्राइब के बेटन जरूर दबाएं और हर खबर से अफड़ेड होने के लिए बेल का बटन के दो दबाएं ताकि जब भी हम अपना कोई नया वीडियो अपने यूटूब चेहराद पर हम अपलोड करें तो उसके बाद आपके पास मैसेज पहुँच जाएं और आप जो लादातरी खबरे हैं उसे पुपी तरह से बाख़बर रहें और ये प्रोग्राम आपको कैसा लगा जरूर हमें बताएं शुक्रिया तुछाएं इसका जी हुँआ ऑ जया है गीजिग गूपने प्रोग्राम वेूट्वगर से बनुशएं टाद य् सेंविस्वफ बनुछवशब।